नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस विडियो में हम डिसकस करेंगे की मैकबेरी लिवो सिरप का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है. मैकबेरी लिवो सिरप को कैसे लेना चाहिए? और Macberry Liveo syrup की वज़र से क्या side effects हो सकते हैं? और यह भी discuss करेंगे कि Macberry Liveo syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. Macberry Liveo syrup का उप्योग बलगम वाली खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है. Macberry Liveo syrup बलगम को पतला करती है और फेफरो में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी को ठीक करती है. इसके अलावा अस्थमा और COPD से पीडित र्यक्तियों को भी डॉक्तर Macberry Liveo syrup को लेने की सला दे सकते हैं. Macberry Liveo syrup को लेने के बाद फेफरो के वायुमारत चोड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से अस्थमा और COPD से पीडित र्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है. Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Macberry Liveo syrup की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Macberry Liveo syrup की वजह से कुछ सामान्य Side Effects हो सकते हैं. जैसे मुँँ में सुखापन, सिर्दर्ध होना, भूक कम लगना, शरीर में ठकान वसुस्ती होना, कब्स होना, दस्त होना, पेट में दर्द, तवचा पर खुजली, तवचा पर रैशेस, उल्ती आना और उल्ती आने का मन होना आदी Side Effects Macberry Liveo syrup की वजह से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की Macberry Liveo syrup को कैसे लेना recommended होता है. Macberry Liveo syrup को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है. और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आम तोर पर 6 साल से लेकर 11 साल के बच्चों को डॉक्तर 5 मिलिलीटर Macberry Liveo syrup को दिन में तीन बार लेने की सला देते हैं. और 18 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्तर 10 मिलिलीटर Macberry Liveo syrup को दिन में दो से लेकर तीन बार लेने की सला दे सकते हैं. Macberry Liveo syrup की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको Macberry Liveo syrup को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे कि Macberry Liveo syrup को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. बलगम को बाहर निकालने के लिए और खांसी को जल्दी ठीक करने के लिए आपको Macberry Liveo syrup के साथ साथ हर रोज दिन में दो से लेकर तीन बार गर्म पानी की भाप लेनी चाहिए. और बर् दो को Macberry Liveo syrup का सेवन नहीं करना चाहिए. और ऐसे व्यक्तियो को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए. प्रेगनेंट महिलाओं के लिए Macberry Liveo syrup का सेवन करना recommended नहीं है. अभी इसके बारे में पर्याप्ट data available नहीं है कि Macberry Liveo syrup स्थनपान करा रही महिलाओं को नुक मर्श लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका मैटबेरी लिवो सिरप से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुच सकती है